नमस्कार छात्रों! पिछले वीडियो में हमने देखा एक ही शब्द को देवनागरी लिपी और रोमन लिपी में कैसे लिखा जाता है। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं लिप्यंतरन और अनुवाद के बारे में। क्या होता है लिप्यंतरन चलिए समझते हैं किसी भी भाषा के शब्द को उसी के उच्चारन के अनुसार किसी और लिपी में लिखना लिप्यंतरन कहलाता है इसे एक उधारन की मदद से समझते है अभी मैं एक शब्द लिख रही हूँ शब्द है घर यह शब्द मैंने कौन सी लिपी में लिखा है? सही पहचाना यह शब्द लिखा गया है डेवनागरी लिपी में इसी शब्द को अगर मुझे रोमन लिपी में लिखना है तो मैं उसे लिखूंगी जी, एच, ए, आर, घर ध्यान से देखिए दोनों शब्द एक ही है मगर लिखे अलग-अलग लिपी में है पहला शब्द लिखा गया है देवनागरी लिपी में और दूसरा शब्द लिखा गया है रोमन लिपी में इसी को कहते हैं लिप्यन तरन चलिए कुछ और उधारनों की मदद से समझते हैं लिप्यंतरन मैदान यह देवनागरी लिपी में लिखा गया शब्द है इसे मैं रोमन लिपी में कुछ इस तरह लिखूंगी रंग यह देवनागरी लिपी में लिखा गया शब्द रोमन लिपी में कुछ इस तरह लिखा जाता है अब देखते हैं वी स्कुल इसे देवनागरी लिपी और रोमन लिपी में कैसे लिखते हैं देवनागरी लिपी में वी स्कुल यह शब्द कुछ इस तरह लिखते है इसी शब्द को रोमन लिपी में लिखते हैं इस तरह दोनों शब्द एक ही है बस इनकी लिपिया अलग-अलग है इसी को कहते हैं लिप्यन तरन आसान भाषा में लिपी में रुपांतर मतलब लिप्यन तरन चलिए कुछ वाक्य की मदद से समझते है लिप्यन तरन क्या होता है वीडियो में हम एक वाक्य देख सकते है देवनागरी लिपी में लिखा गया वाक्य है यह मेरा घर है इसी वाक्य को अगर मैं लिप्यन तरिक करके रोमन लिपी में लिखना चाहू तो वह कुछ इस सरह दिखेगा यह मेरा घर है यह था लिप्यन तरण अब हम पढ़ते हैं अनुवाद के बारे में क्या होता है अनुवाद? किसी भी भाषा के शब्द को अन्य भाषा में लिखने को अनुवाद कहते है जैसे गाई यह हिंदी भाषा का शब्द है इसी शब्द को अंग्रेजी भाषा में काउ कहते है गाई यह शब्द देवनागरी लिपी में लिखा गया है और काउ यह शब्द रोमन लिपी में लिखा गया है लेकिन इन दोनों की भाषा भी अलग है यह हिंदी भाशा में लिखा गया है और काउ यह शब्द अंग्रेजी भाशा में लिखा गया है चलिए एक रंग की मदद से समझते हैं अनुवाद क्या होता है हरा रंग यह शब्द हिंदी भाशा में ऐसे लिखते है इसी को अनुवादित करते हुए अंग्रेजी भाषा में ग्रीन कलर इस तरह लिखा जाता है इसी शब्द को अगर मुझे मराठी भाषा में अनुवादित करना है तो मैं उसे कुछ इस तरह लिखूंगी खरे को मराठी में कहते है फिर्वा और रंग को मराठी में भी रंग ऐसे ही कहते है बारिश का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद होता है रेल बक्सा इस हिंदी भाषा के शब्द का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद होता है बॉक्स गर इस हिंदी भाषा के शब्द का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद होता है Home यह तो हमने पढ़ा शब्दों को अनुवादित कैसे करते हैं इसके बारे में अब हम कुछ वाक्यों की मदद से समझते हैं अनुवाद क्या होता है वाक्य है यह मेरा घर है यह वाक्य हिंदी भाषा में लिखा गया है अब हम इस वाक्य को अंग्रेजी भाषा में अनुवादित करेंगे अंग्रेजी भाषा में इसका अनुवाद होगा This is my home चलिए एक और वाक्य की मदद से अनुवाद समझते है हिंदी भाषा में दिया गया वाक्य है आज मेरा जनम दिन है इसी वाक्य को अंग्रेजी भाषा में अनुवादित करते हुए हम लिखेंगे तो इस तरह हमने लिप्यंतरन और अनुवाद क्या होता है यह समझा धन्यवाद